तो भाइयों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि आप Dream11 एप्लीकेशन में जैसे ही आप ऐड कैश के ऑप्शन पर क्लिक करते होंगे तो यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन का ऑप्शन आता होगा। जैसे ही आप यहाँ पर आते होंगे एंड यहाँ पर लिखा हुआ वेरीफाई टू ऐड रुपये, तो सिंपली मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, verify in two easy steps. तो सिंपली यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर आधार नंबर एंड यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर आधार नंबर। तो सिंपली भाइयों आप आखिरकार आपने आधार कार्ड का वेरिफिकेशन किस तरीके से करोगे आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना। तो चलिए आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से आधार का वेरिफिकेशन करोगे। सिंपली यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर है जिस पर लिखा हुआ इंटर आधार नंबर, आपको इस पर क्लिक करना है। तो भाइयों यहाँ पर आप केवल आधार से नहीं बल्कि यहाँ पर भाइयों आप upload voter ID, voter ID से भी आई भाइयों यहाँ पर आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। अपलोड ड्राइविंग लाइसेंस, आप ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड करके यहाँ पर वेरिफिकेशन कर सकते हो। एंड भाइयों आधार ओटीपी से भी आप वेरिफिकेशन कर सकते हो। एंड भाइयों आधार डिजी लॉकर से भी वेरिफिकेशन कर सकते हो। एंड भाइयों यदि आप आधार कार्ड का फ़ोटो अपलोड करके वेरिफिकेशन करना चाहो तो उससे भी कर सकते हो। सिंपली मैं यहाँ पर भाइयों ओटीपी द्वारा करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया उसके बाद भाइयों मैं यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। तो भाइयों यहाँ पर आधार नंबर डालने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई आधार कार्ड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो आपके सामने यहाँ पर मतलब कि आपका जो आधार कार्ड है मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, तभी यहाँ पर आपके सामने ओटीपी आएगा। जैसे ही ओटीपी आता है यहाँ पर आपको इस अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है या फिर आप इस ओटीपी को डायरेक्ट यहाँ पर फिल कर सकते हो। सिंपली यहाँ पर ये ओटीपी आ चुका है। एंड भाई यहाँ पर आप देख सकते हो कि फर्स्ट स्टेप वेरीफाई हो चुका है, यहाँ पर ये ग्रीन टिक आ चुका है। सिंपली यहाँ पर आपको शेयर लोकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर लिखा हुआ while using the app, simply आपको इस पर फर्स्ट वाले पर क्लिक कर देना है। बस भाइयों आपका काम हो चुका है। यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। आप सिंपली यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्या लिखा हुआ ऐड 150, मैं यहाँ पर मतलब कि कोई भी रुपये ऐड कर सकता हूँ। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है PhonePe, Google Pay, Paytm, UPI and direct भाइयों यहाँ पर मैं बैंक से भी ऐड कर सकता हूँ। मतलब कि सभी तरीक़ों से यहाँ पर मैं पेमेंट को ऐड कर सकता हूँ। मतलब कि यहाँ पर अब मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब भी मैं यहाँ पर वॉलेट का ऑप्शन पर क्लिक करूँगा तो भाइयों अब मुझे मतलब कि वेरिफिकेशन वाली कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप भी बहुत ही आसानी से आधार कार्ड का वेरिफिकेशन कर सकते हो। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, छोटी सी भी प्रॉब्लम आती है, तो आप मुझे INSTAGRAM पर डीएम करना। मेरा INSTAGRAM यूजर नेम है rahultechtips01। यहाँ पर आप मुझे प्रॉब्लम बताना, मैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। एंड भाइयों चाहो तो आप यहाँ पर मुझे फॉलो भी कर सकते हो। तो यार तब तक के लिए बाय।